यह हैं चलिए स्टार्ट एक दो तीन चार पाँच छे सार आठ नौ दोस्तो नमस्कार कैसे आप सभी लोग एक बार फिर से आप सभी लोग को कारिंग गुडिया ब्लोग्स में बहुत-बहुत स्वागत हैं दोस्तों भी सुबा के नौ बज रहें और में तरफ से आप सभी ल रुड्रांस की भी तरफ से जुड मोर्निंग कैसे और आप लोग डूक के जीए three बहुत करों वहां करते हैं यह स्वार लोग अपने दोगरों में अच्छे होंगे उस्वास्थ होंब सुझ होंगे अपन अपने काम में बैस्थ होंगे और आज अभी чलीए मौर नींग और आज है संडे, तो आज है मस्ती का दिन, फूल डे, इंज्वाय का दिन, तो कुछ इस्पेसरल डिस हम लोगों ने पै किया था, कि चलिए बनाते हैं, बनाने बाद में उस चीज को आपको दिखाते हैं, और आज बनाएंगी गुरिया क्या बनाएंगी बताइए, क्या बना क्या दे लिखता है बाबा, तो चलिए फिलाल, बेदो नहीं लगता, ऐसे कर रहा था, तो चलिए, इस ब्लोग ऐसे लगता है, जो लोग फस्टाइम आया हैं, तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब किजिए, क्योंकि सब्सक्राइबर लो जा रह हैं, वीडियो बना जा कि या ठी है तभी तो आपके दोस्त को मल लगेगा वीडियो बनाने में तो चले फिलाल स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी की और यह आरुसी तो यह क्या आपने बना गोल रखा है यह बेसन को गोल के रखा है और यह दर चोखा बन गया है और सामने ब्रेट निकाले जा रहे हैं आप तो समझी के होंगे अब क्या होने वाला है और प्रेट को चारो तो से काट लिया है काटने बाद में इसमें जो चोखा बनाया है उस्चीज को इसमें भर लेते हैं बढ़ने के बाद में आलो अच्छे सबरेंगे जब यह मस्त लगए उसके बाद में ऊपर वाले को इसे कर देते हैं आओ मिलो सीलो सालो कच्चा धागा रेश लगालो दस पत्ते तोड़े एक पतकत पयल वाले ना-ना-ना गई लन्डन महा सलाइतो कंगन एक अगटोटा नन का दिल रूठा नाना कुमानाएंगे रसमलाई खाएंगे रसमलाई अच्छी हमने खाई मच्छी मच्छी में काटा तेरा मेरा चाटा हमने खाए समूसे समूसे बढ़े अच्छे पाइल वाले नाना जी नमस्ते ना पाइल चोड नाना नमस्ते चलिए फिलाल दो बन गए हमारे वाले अब आरूसी के बन रहे हैं चलिए फिलाल ब्रेट को अंदर डाल दिया है और इसके अंदर कढ़ाई में डाल दिया है वैसे करो इसके एक मसीन भी होती है और यह रहे दो बन चुके हैं रूद्रांस यहां पे लेटे हुए खाना है तुमको भी खाना है खाएगा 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 तो आपने बहुत खुशुरत पकोड़े बनाए इसके वारे में क्या कहना चाहते हैं कब सीखा आपने जब धरते पेड़ से सीखे आई तो बहुत अच्छी बात यह रहा चुखा यह अबीसा और यह रहें बेट यह बना हुआ और यह खाने वाला प्राडी जो भी उंगलिया खा रहा है इसको ब्रेट नहीं मिल रहें तो तो चलिए दोस्तों सबसे पहले इसको टेस्ट करते हैं जो हमारा जो ब्रेट पकोड़ा है वो बना कैसा है हम एक दम होटल के जैसे मस्त लग रहे हैं बहुत ही बड़ी है तो अब हम सोच रहे हैं पार टाइम बिजनेस करवाने के लिए अगर फेला लगवा देंगे इनको इसको ने सब्सक्राइब पकावड़ा एक है बढ़े लग रहा है अच्छा लग रहा है आप लोग भी देश सकते हैं तो आम रावें थोड़ा नगी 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 शे दिखाएए यह सही है ना बस है तो फिलाल बहुत बड़ी आप लेट पकोड़ा है अगर अगरे डिप्स की कौन कितने डिप्स मार लेगा चैलेंज है हम में और बोवी में ठीक है तो आप लोग फ्लीज व्लोग में बने रहेगा भी दिखाते हैं कौन कितने मार चैलेंज होता हूँ कोई बार नहीं तुम्हारे लिए पांच की शूट है ठीक है चलिए स्टार्ट करते हैं नई पांच के नई चालिस की पक्षे चालिस तो टो अज़ाग आठ आठ बार नव तेरा चौदा पंद्रह पंद्रह शोला सत्रह अज़ाग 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 दीस इकीस पांचीस कर पाया विहलाग बहुत दिनों के बाद में किया है इस वज़ा से माँ पशीज वरना पहले पचास कर लेते थे करो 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 चलिए फिलाल नास्ता पानी हो गया अब चलते हैं थोड़ा सा नहाते हैं और आज जाना है जल्दी आज है हम लोगों का मैच थोड़ा सा ब्लोग आप लोगों को मैच वाला भी देखने को बिलेगा तो चलिए सबसे पहले नहा लेते हैं रेडी हो जाते हैं फिर दिखाते हैं आगे खामने हो गया है और अभी टाइम हो रहा है कियारा बसकर पंदरन नट अब निकलते हैं ओफिस के लिए और आज से एक मैच भी है टीम के साथ में तो चलिए फिलाल आगे की चीज़े आपक गुलाय गुलाय नहीं बॉलते है गुलेल बोलता है और अरै उसी ने भाई रेडी मेट एक गुलेल बनाया है उनकी ममीन को बहुँ ज़약रा करती है तो उन्हें गुलेल बना लिया है बोला कि अगर आप कुछ ज्यादा बोलोगी तो गुलेल है मात पास इसे चांग फोड़ देंगे तुम्हारी छोड़ ना मत छोड़ मत देना चले और ये आम की लकड़ी है इसी का बना लिया अपनी लास्टिक लगा के चल ठीक वाइड बॉल अनिल को खड़े होके खेलने की जुरूत है क्योंकि बहुत अभी और बचे हुए हैं सेस और क्रेस को उनकी अगली बॉल खेलने के लिए तयार है एस्टिटी प्लेयर मार दिया है चार रनों के लिए जो मैच आप लोग खेल रहे हैं इसके बारे में क्या कहना चाहते हैं आप पूरी तरह सहाँगे पूरी तरह सहाँगे और अनिल तुम्हारा क्या हुआ जीतने के आभी भी जीतने की संका है मैंनी स्टैक पर बीदनर सिंग और ये वाइड बॉल थी नहीं भी मारते तो कोई बात नहीं थी